हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, सब अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करते होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास दसवीं के वास्तविक संख्या का जो है वह चैप्टर प्रश्नावली एक दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर जो है वह हम यानी कि सॉरी उदाहरण नंबर जो है वह एक नंबर उदाहरण को सॉल्व करेंगे। तो देखिए, कहता है विचार करने के लिए कहता है चार के पावर एन जो है वह अंक जीरो पे कभी समाप्त होगा या नहीं होगा, ये जो है वह यानी विचार करने के लिए कहता है। यही यानी इसी टाइप का क्वेश्चन जो है प्रश्नावली एक दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर फाइव नंबर क्वेश्चन था, तो उसको जैसे सॉल्व किए ठीक उसी प्रकार इसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए, यानी कि हम इसको जो है वो पहले रफ के थ्रू जो है वो समझते हैं। तो यहाँ पे इसको जो है आप नहीं भी उतारिएगा तो चलेगा, ठीक है। देखिए, कहता है चार के पावर एन जो है वह अंक जीरो पे समाप्त होगा, ये जो है वह कहता है बताने के लिए। ये जो चार के पावर एन है वह अंक जीरो पे समाप्त होगा, यस या नो जो है वो आपको बताने के लिए। तो देखिए एन जो है वह यहाँ पे कह रहा है, एन जो है वह क्या कौन सी संख्या है, तो हमारा एन जो है वह प्राकृतिक संख्या है। एन जो है वह क्या है, प्राकृतिक संख्या। तो हम जानते हैं प्राकृतिक संख्या है तो वह एक दो तीन चार, यानी गिनती की सभी संख्या को हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं। तो देखिए चार पावर वन रखेंगे तो चार, यानी एन का स्थान पे जो है एक दो तीन ऐसे है, तो एन का स्थान पहले एक रखेंगे तो चार, एन का स्थान पे दो रखेंगे चार चौक सोलह, जब एन के स्थान पे तीन रखेंगे तो सोलह चौक चौंसठ। देखिए ये चार आ रहा है, छः आ रहा है, यानी कि चार आ रहा है, ये जो है वो अंक जीरो पे समाप्त नहीं हो रहा है। अब मान चलिए हम ले लेते हैं कि जो है वह यानी कि हम मान चलिए दस ले लेते हैं, दस जो है वह हम यानी कि लिए हैं, वो जो है वो अंक ये जो जीरो है वह जीरो पे समाप्त हो रहा है। यहाँ पे देखिए दस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो गुने पाँच आया है, यानी कि दो गुने पाँच आया। मान चलिए ये जो है वो हम दस का जो है वह अभाज्य गुणनखंड किए हैं दो और पाँच आया। उसी प्रकार हम बीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, तो दो आएगा और ये पाँच आएगा और फिर ये दो आएगा, ठीक है। उसी प्रकार से मान चलिए पचास का करेंगे तो पचास का करेंगे तो कितना होगा, तो ये हमारा दो गो होगा यानी दो होगा और ये हमारा पाँच होगा, पाँच होगा। उसी प्रकार से मान चलिए एक सौ लेते हैं, तो एक सौ जब हम लेंगे तो ये दो आएगा और फिर ये दो आएगा और फिर ये दो आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ यानी दो दूनी चार और ये हमारा पाँच आएगा और फिर हमें ये पाँच आएगा, यानी कि हम एक सौ का अभाज्य गुणनखंड किए दो दो पाँच, यानी कि जब भी हम ये देख रहे हैं कि जब भी जो है वो अंक जीरो पे जो है वो ये समाप्त हो रहा है, जब उसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो दो और पाँच होना चाहिए। जब दो और पाँच होगा तभी जाके वो अंक जीरो पे समाप्त होगा, वरना जीरो पे समाप्त नहीं होगा। तो वही बात यहाँ पे हम लिखते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिए। अब देखिए ये जो है वो हल देकर आप ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो लिख दीजिएगा, जो आपको हम ऊपर अभी बताए हैं वही यहाँ पे लिखा हुआ है। वो कैसे हम आपको बताए हैं तो वो अभी आपको हम जो है वो समझाते हैं। देखिए हम जानते हैं कि कोई भी संख्या जीरो पे तभी समाप्त होता है जब हम उनका अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो कम से कम दो गुने पाँच के रूप का होना चाहिए।
अभी आपको हम यानी कि एग्जाम्पल दिए थे कि जब भी जो है वह अंक जीरो पे समाप्त होगा वह दो गुने पाँच के रूप का होना चाहिए, यानी कि जब यानी जब जो है वह जीरो पे जो है वह अंक समाप्त होता है तब जो है वह दो गुने पाँच के रूप का होना चाहिए। तो यही हम लिखे, हम जानते हैं कि जब कोई भी संख्या जीरो पे समाप्त होगा तो वह दो गुने पाँच के रूप का होगा। यहाँ पे फोर का जो है यानी कि चार का अभाज्य गुणनखंड किए हैं तो हमारा दो गुने दो आया है, यानी चार का अभाज्य गुणनखंड किए हैं तो दो गुने दो आया है, लेकिन यानी कि यानी कि अंक जीरो पे समाप्त होने के लिए दो गुने पाँच आना चाहिए। यहाँ तो स्पष्ट ही यानी कि हो जाए, यही स्पष्ट हो गया कि ये जो है वो अंक जीरो पे समाप्त नहीं हुआ। तो यानी कि चार का अभाज्य गुणनखंड के जो है वह दो गुने पाँच, यानी यहाँ पे लिख दीजिएगा दो गुने पाँच, यहाँ पे जो है वह दो गुने पाँच के रूप का नहीं है। अतः कि यानी कि अतः किसी भी प्राकृतिक संख्या n के लिए चार पावर n अंक जीरो पे समाप्त नहीं हो सकता है। तो I hope कि आप लोग ये इतना जो है वो बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो ये इतना जो है वो लिख दीजिएगा, आपको दो नंबर मिल जाएगा। ये क्वेश्चन दो नंबर में आता है। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।